तो सबसे पहले आप सभी को पता है कि Himachal Pradesh सेक्रेटरीट एग्जाम जो है तो अब हो चुका है। तो जिसका भी एग्ज़ाम अच्छा नहीं हुआ है तो उनको मैं सिर्फ एक ही बात बोलूँगा कि इस टाइम पर आपको अपनी प्रेपरेशन को नहीं छोड़ना है। कुछ एक स्टूडेंट्स डिप्रेस होकर प्रेपरेशन छोड़ने लग जाते हैं। तो देखो, जिस टाइम आप ऐसा करते हो उसी टाइम कोई और स्टूडेंट्स अपनी प्रेपरेशन को और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कर रहा होता है। इसलिए जो हो चुका है उसको छोड़िए और अपने फ्यूचर की तरफ ध्यान दीजिए। वीडियोस डेली आएंगी और आप डेली देखना और अपना सपोर्ट इस चैनल पर बनाए रखना। So hello and welcome back to my YouTube channel, hope you are all doing well. तो आज हम डिस्कस करेंगे हिस्ट्री के कुछ क्वेश्चंस है। तो हिस्ट्री के क्वेश्चंस डिस्कस करने से पहले आप सभी को बताएं कि हम पहले जो है तो तैंतीस वीडियोज़ ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, जिनमें हमने सिर्फ और सिर्फ हिस्ट्री के क्वेश्चंस को डिस्कस करके रखा हुआ है। तो अगर आपने वो वाली वीडियोज़ अभी तक नहीं देखी है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाएँ, वहाँ पर हिस्ट्री क्वेश्चंस करके लिंक दिया गया होगा, उस लिंक पर क्लिक करके आप उन वीडियोज़ को देख सकते हैं। बाकी आज हम पार्ट नंबर थर्टी फोर को डिस्कस करेंगे और इन क्वेश्चंस को हम बिल्कुल डिटेल में डिस्कस करेंगे। बाकी अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ में बेल आइकन को जरूर प्रेस करें, साथ में इस वीडियो को लाइक जरूर कर दें। सो क्वेश्चन नंबर वन ट्वेंटी वन की अगर बात की जाए, which site is associated with Harappan culture, तो कौन सा स्थल हड़प्पा संस्कृति से संबंधित है? तो कौन सा स्थल जो है तो हड़प्पा संस्कृति से संबंधित है? आप सभी को पता है कि लोथल, जो कि हमारे इंडिया के गुजरात स्टेट में पड़ता है, यह जो है तो हड़प्पा संस्कृति से संबंधित है। ऑप्शन यहाँ पर बी करेक्ट हो जाएगा। अब देखो, सबसे पहली बात यहाँ पर बात की गई है हड़प्पा कल्चर की, यानी कि हड़प्पा संस्कृति की। तो हड़प्पा संस्कृति से जो भी क्वेश्चन बनते हैं, कुछ एक बेसिक से क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं, वो भी मैं आपको यहाँ पर बताऊंगा। तो सबसे पहला और सबसे बेसिक सा क्वेश्चन पूछा जाता है कि हड़प्पा की खोज किसने की थी? तो वो की थी दयाराम साहनी ने, और कब की थी? नाइनटीन ट्वेंटी वन में। एक क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि हड़प्पा किस नदी के किनारे पड़ता है? तो यह रावी नदी के किनारे पड़ता है, ये आपको ध्यान में रखना है। दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे बेसिक सा क्वेश्चन पूछा जाता है कि मोहनजोदारो की खोज किसने की थी? तो वो की थी राखलदास बनर्जी ने, और कब की थी? नाइनटीन ट्वेंटी टू में। और मोहनजोदड़ो किस नदी के किनारे पड़ता है? तो यह सिंधु नदी के किनारे पड़ता है। तो ये भी आपको ध्यान रख, में रखना है कि कौन सी नदी किस स्थल के नज़दीक पड़ती है, ये क्वेश्चन भी एग्जाम में बन रहे हैं। अब देखो, हड़प्पा संस्कृति से जब भी क्वेश्चन आएगा तो हम एक पॉइंट हर बार डिस्कस करते हैं। ये जो हड़प्पा संस्कृति है इसका सबसे उत्तरी स्थल कौन सा है, सबसे पूर्वी स्थल कौन सा है, सबसे दक्षिणी स्थल और सबसे पश्चिमी स्थल। तो जब भी बात आएगी कि हड़प्पा संस्कृति का सबसे उत्तरी स्थल कौन सा है तो वह है मांदा, जो कि जम्मू कश्मीर में पड़ता है और चिनाब नदी के किनारे जो है तो पड़ता है। सबसे पूर्वी स्थल कौन सा है तो वह है आलमगीरपुर, जो कि उत्तर प्रदेश में पड़ता है और हिंडन नदी के किनारे पड़ता है। सबसे दक्षिणी स्थल कौन सा है तो वह है दाइमाबाद, जो कि महाराष्ट्र स्टेट में पड़ता है और प्रवर या फिर गोदावरी नदी के किनारे पड़ता है। और सबसे पश्चिमी स्थल कौन सा है तो वह है सुतका गैंडोर, जो कि वर्तमान पाकिस्तान में पड़ता है और दास्क नदी के किनारे पड़ता है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैंने आपको यहाँ पर बताए, ये सारे के सारे आपने यहाँ पर नोट रखने हैं। एक क्वेश्चन, दो क्वेश्चन देखो एग्जाम में पूछे जाते हैं जहां पर आप कंफ्यूज हो जाते हो। तो सबसे पहला क्वेश्चन जो है तो भारत के कॉन्टेक्स्ट में पूछा जाता है कि भारत में सबसे बड़ा सिंधु नगर कौन सा है, और दूसरा क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि सिंधु सभ्यता का सबसे बड़ा नगर कौन सा था। तो एक तो पूछा जाता है पूरी की पूरी सिंधु सभ्यता का, और एक जो है तो भारत के कॉन्टेक्स्ट में पूछा जाता है। तो जब भी भारत की बात आएगी कि भारत में सबसे बड़ा सिंधु नगर कौन सा है तो वो हो जाएगा राखीगढ़ी। कौन सा हो जाएगा? राखीगढ़ी। और जब भी पूरी की पूरी सिंधु सभ्यता की बात आएगी कि सिंधु सभ्यता का सबसे बड़ा नगर कौन सा था तो वो हो जाएगा मोहनजोदारो। तो यहाँ पर भी आपको कंफ्यूज नहीं होना है, इन दोनों में आपको कंफ्यूज किया जाता है, तो ये आपको ध्यान में रखना है। अगले क्वेश्चन की बात की जाए सो क्वेश्चन नंबर हमारा 122 है, which is said to be the oldest Jain scripture. तो सबसे पुराना जैन धर्म ग्रंथ कौन सा माना जाता है? तो सबसे पुराना जो जैन धर्म ग्रंथ है वो माना जाता है ट्वेल्व अंगाज, यानी कि बारह अंगों को। किनको माना जाता है? बारह अंगों को। ये आपको यहाँ पर ध्यान में रखना है। अब देखो यहाँ पर बात की गई है जैन धर्म की, तो सबसे बेसिक से क्वेश्चन यहाँ पर पूछे जाते हैं, जैन धर्म के संस्थापक कौन थे? तो वो थे ऋषभदेव। अच्छा, जो ऋषभदेव थे उनका प्रतीक चिन्ह अक्सर एग्जाम में पूछा जा रहा है, तो उनका प्रतीक चिन्ह क्या था? तो वो था बैल। क्या था? बैल। ये आपको ध्यान में रखना है। और जैन धर्म के चौबीसवें एवं अंतिम तीर्थंकर कौन थे? तो वो थे महावीर स्वामी, ये आप सभी को पता होगा। और महावीर स्वामी का प्रतीक चिन्ह क्या था? तो उनका प्रतीक चिन्ह था शेर, या फिर आप कह सकते हो सिंह जो है तो इनका प्रतीक चिन्ह था। अब यहाँ पर देखो बात की गई थी सबसे पुराना जैन धर्म ग्रंथ कौन सा माना जाता है, तो ये ट्वेल्व ट्वेल्व अंगाज माने जाते हैं, यानी कि बारह अंग माने जाते हैं। अब आप कंफ्यूज कहाँ पर होते हो वो मैं वो मैं आपको यहाँ पर बताऊंगा। अब ये जो बारह अंग हैं, तो जैन धर्म के जो सिद्धांत है, तो जैन धर्म के सिद्धांतों की चर्चा कहाँ पर की गई है, तो इन इन्हीं बारह अंगों में की गई है, ये भी आपको ध्यान में रखना है। और इन्हीं बारह अंगों को समझने के लिए जो है तो उपांग की रचना की गई थी, उपांग की रचना की गई थी। और टोटल उपांगों की संख्या कितनी है, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। अंगों की आपको पता चल गया कि टोटल अंग कितने हैं, तो वह है बारह। और उपांग भी आपको पता होना चाहिए कि टोटल उपांगों की संख्या कितनी है, तो वो है बारह। और एक और आपको ध्यान में रखना है पूर्वा, जो पूर्वा ग्रंथ है। अब देखो ये जो हो गए अंग हो गया, उपांग हो गया और पूर्वा ग्रंथ हो गए, ये इन तीनों का संबंध जो है तो जैन धर्म से है। पहले तो आपको यही पता होना चाहिए। अंगों की संख्या आपको पता चल गई बारह, उपांगों की आपको पता चल गई बारह, और पूर्वा की कितनी है तो वो है चौदह। यहाँ पर कुछ एक स्टूडेंट्स कंफ्यूज हो जाते हैं, तो ये तीनों के तीनों आपको यहाँ पर नोट रखने हैं, जो कि बहुत बार एग्जाम में बनते हैं। अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो क्वेश्चन नंबर हमारा वन ट्वेंटी थ्री है, Alauddin Khilji introduced market reforms. तो अलाउद्दीन खिलजी ने बाजार सुधार प्रारंभ किए थे, तो क्यों किए थे? To maintain a large army economically, यानी कि किफ़ायती रूप से एक बड़ी सेना बनाए रखने के लिए जो है तो अलाउद्दीन खिलजी ने बाजार सुधार जो है तो प्रारंभ किए थे। अब अलाउद्दीन खिलजी की यहाँ पे बात आई है, तो अलाउद्दीन खिलजी किस वंश से संबंधित था? तो यह खिलजी वंश से संबंधित था। और खिलजी वंश की स्थापना किसने की थी? तो वो की थी जलालुद्दीन फिरोज खिलजी ने। और कब की थी? बारह सौ नब्बे में। तो वहीं पर आपसे पूछा जाता है कि अलाउद्दीन खिलजी दिल्ली की गद्दी पर कब बैठा था? तो यह दिल्ली की गद्दी पर बैठा था बारह सौ छियानवे में। ये आपको यहाँ पर ध्यान में रखना है। और इसके बचपन का नाम क्या था? तो इसके बचपन का नाम था अली गुरशास्प। अब अलाउद्दीन खिलजी ने कुछ एक सुधार जो है तो किए थे, तो वो भी आपको यहाँ पर पता होना चाहिए, जैसे कि घोड़ा दागने की प्रथा, सैनिकों का हुलिया लिखने की प्रथा, मूल्य नियंत्रण प्रणाली में सुधार यानी कि मार्केट रिफॉर्म्स इसने करवाए थे, नकद वेतन देना, स्थायी सेना रखना, इन सभी ये सभी जो है तो किसने शुरू किए थे? तो ये सारे के सारे जो है तो अलाउद्दीन खिलजी ने शुरू किए थे, ये आपको ध्यान में रखना है। अलाउद्दीन खिलजी ने जो है तो चित्तौड़ पर आक्रमण किया था, कब किया था? तो वह किया था तेरह सौ तीन ईस्वी में, ये भी आपको ध्यान में रखने हैं। और उस समय चित्तौड़ का राजा कौन था? तो वो था राजा रतन सिंह। और उनकी पत्नी का क्या नाम था? उनकी पत्नी का नाम था पद्मावती। तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। एक और क्वेश्चन जो है तो एग्जाम में पूछा जा रहा है कि किस दिल्ली सुल्तान के समय जो मंगोल आक्रमण थे वह सर्वाधिक हुए थे? तो ये भी आपको ध्यान में रखना है कि अलाउद्दीन खिलजी एक ऐसा शासक था, अलाउद्दीन खिलजी एक ऐसा दिल्ली का सुल्तान था जिसके समय मंगोल आक्रमण जो है तो सर्वाधिक हुए थे। टोटल जो है तो छः बार जो है तो मंगोलों ने आक्रमण किया था इसके शासनकाल में। तो ये कुछ बेसिक और कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैंने आपको यहाँ पर बता दिए, ये सारे के सारे आपने यहाँ पर नोट रखने हैं। क्वेश्चन नंबर 124 की अगर बात की जाए, a Pala ruler who was raised to the throne by different sections of people was.
तो पाल शासक जिसे जनता के विभिन्न वर्गों द्वारा सिंहासन तक बढ़ाया गया था तो वह कौन था? तो वह पाल वंश का संस्थापक गोपाल था। ऑप्शन यहाँ पर ए करेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको पता चल गया कि पाल वंश की स्थापना किसने की थी, तो वो की थी गोपाल ने। अच्छा, कब की थी, ये भी क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में बन रहा है। तो 750 ईस्वी में पाल वंश की स्थापना जो है तो गोपाल ने की थी, ये आपको ध्यान में रखना है। और राजधानी देखो पाल वंश की बहुत बार एग्जाम में बनती है। राजधानी क्या थी पाल वंश की? तो वो थी मुंगेर, ये आपको यहाँ पर ध्यान में रखना है। और ये जो गोपाल था, गोपाल से एक और क्वेश्चन बनता है कि यह किस धर्म को मानता था? तो यह बौद्ध धर्म को मानता था। और उदंतपुरी विश्वविद्यालय की स्थापना किसने करवाई हुई थी? तो वह भी गोपाल ने ही करवाई हुई थी, ये आपको ध्यान में रखना है। पाल वंश का एक, एक और राजा था जिसका नाम था धर्मपाल। तो धर्मपाल के बारे में आप, आपको ध्यान में रखना है कि विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना किसने करवाई थी? तो विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना जो है तो धर्मपाल ने करवाई थी। और गोपाल का मैंने आपको बताया कि गोपाल ने जो है तो उदंतपुरी विश्वविद्यालय की स्थापना करवाई हुई थी। यहाँ पर भी आपको कंफ्यूज नहीं होना है, ये भी आपको ध्यान में रखना है। और एक और जो है तो पाल वंश का संस्थाप पाल वंश का राजा था जिसका नाम था देवपाल। तो देवपाल ने जो है तो उदंतपुरी में बौद्ध मठ का निर्माण करवाया हुआ था। ये क्वेश्चन देखो एग्जाम में बना हुआ था, इसलिए मैंने आपको यहाँ पर बताया। जो देवपाल था उस, उसने जो है तो उदंतपुरी में बौद्ध मठ का जो है तो निर्माण करवाया हुआ था। तो ये सारे के सारे क्वेश्चन आपको यहाँ पर नोट रखने हैं। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर हमारा 125 है, दीन इलाही वॉज एक्सेप्टेड बाय। तो दीन इलाही किसने स्वीकार किया हुआ था? अब देखो ये मैं क्वेश्चन आपको बहुत बार करवाता हूँ कि दीन इलाही को स्वीकार करने वाला एकमात्र हिंदू कौन था? तो वो था बीरबल। ऑप्शन यहाँ पर एक करेक्ट हो जाएगा। दीन इलाही जो है तो किसने चलाया था, यानी कि इसके संस्थापक कौन थे? तो वो थे अकबर। अब अकबर की जब भी बात आती आती है तो अकबर के बारे में बहुत से क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो वो मैं सारे के सारे आपको यहाँ पर बताता हूँ। तो आज भी हम यहाँ पर देख लेते हैं, जैसे कि अकबर का जन्म कब हुआ था? तो अकबर का जन्म हुआ था पंद्रह सौ बयालीस में। अकबर का राज्याभिषेक कब हुआ था? तो अकबर का राज्याभिषेक जो है तो पंद्रह सौ छप्पन में हुआ था। अच्छा, कहाँ पर हुआ था ये मैं आपको हर बार बताता हूँ, ये आप नीचे कमेंट्स में बता दो। उसके बाद अकबर का जो संरक्षक था बैरम खां, तो बैरम खां का पतन कब हुआ था? तो 1560 में हुआ था। देखो ये जो डेट्स हैं ये डेट्स बहुत बार एग्जाम में कंफ्यूज करती हैं और बहुत बार ये एग्जाम में बनती हैं, तो ये सारी की सारी आपको यहाँ पर नोट रखनी है। तो यहाँ पर मैंने आपको बताया जो बैरम खां था अकबर का संरक्षक था, उसका पतन हो गया था 1560 में। उसके बाद अकबर ने दास प्रथा का अंत और अकबर को हर्म दल से मुक्ति कब मिली थी? तो वो मिली थी पंद्रह सौ बासठ में। उसके बाद पूछा जाता है कि अकबर ने तीर्थ यात्रा पर जो कर लगाया जाता था वह समाप्त कब किया था? तो पंद्रह सौ तिरसठ में। उसके बाद आपसे पूछा जाता है कि अकबर ने जजिया कर की समाप्ति कब की थी? तो वो की थी पंद्रह सौ चौंसठ में। उसके बाद आपसे पूछा जाता है कि अकबर ने फतेहपुर सीकरी का निर्माण जो है तो कब करवाया था? तो फतेहपुर सीकरी का निर्माण पंद्रह सौ इकहत्तर में करवाया था। दहसाला बंदोबस्त जो है तो पंद्रह सौ अस्सी में जो है तो अकबर द्वारा शुरू की गई थी। और उसके बाद आपसे इंपॉर्टेंट पूछा जाता है दीन इलाही, दीन इलाही धर्म की स्थापना जो है तो कब की गई थी? तो अकबर ने स्थापना की थी पंद्रह सौ बयासी में। और एक और पूछा जाता है इलाही संवत, जिसको जो है तो इस्लामिक कैलेंडर भी कहा जाता है। तो इलाही संवत या फिर इस्लामिक कैलेंडर की शुरुआत जो है तो अकबर ने की थी और कब की थी? 1583, पंद्रह सौ तिरासी में जो है तो इलाही संवत या फिर इस्लामिक कैलेंडर की शुरुआत अकबर द्वारा की गई थी। तो ये इंपॉर्टेंट डेट्स आपको ध्यान में रखनी है। दो इंपॉर्टेंट डेट्स रह गई, एक तो है कि अकबर ने जो है तो अंतिम आक्रमण जो है तो किसके विरुद्ध किया था? तो वह असीरगढ़ के विरुद्ध किया था। तो कब किया था? 1601 में। और अकबर की मृत्यु कब हो गई थी? तो 1605 में। ये इंपॉर्टेंट डेट्स मैंने आपको सारी की सारी बता दी, ये सारी की सारी आपने यहाँ पर नोट रखनी है। अगले क्वेश्चन की बात की जाए, सो क्वेश्चन नंबर हमारा 126 है, the Congress split into moderates and extremist in the session at. तो किस अधिवेशन में कांग्रेस नरमपंथियों और गर्मपंथियों में विभक्त हो गया था? तो किस अधिवेशन में ऐसा हुआ था? तो वो था सूरत अधिवेशन, और यह कब हुआ था? 1907 में हुआ था। एक और क्वेश्चन यहाँ से पूछा जाता है कि उस समय सूरत अधिवेशन की अध्यक्षता कौन कर रहे थे? तो अध्यक्षता कौन कर रहे थे? तो वो थे रास बिहारी घोष। ये आपको यहाँ पर ध्यान में रखना है। अब ये तो हमने देखा कि किस अधिवेशन में कांग्रेस जो है तो नरमपंथी और गर्मपंथियों में विभक्त हो गए थे, यानी कि अलग हो गए थे। तो कई बार आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि किस अधिवेशन में कांग्रेस नरमपंथियों और गर्मपंथियों में एक साथ फिर से जुड़ गए थे। तो एक साथ फिर से जो है तो कब यह साथ में आ गए थे? तो वो था 1916 का लखनऊ अधिवेशन, जिसकी अध्यक्षता कर रहे थे अंबिका चरण मजूमदार। तो ये आपको यहाँ पर ध्यान में रखना है। 1916 के बाद आपको ध्यान में रखना है 1917। 1917 का जो कलकत्ता अधिवेशन हुआ था उसकी अध्यक्षता की गई थी एनी बेसेंट के द्वारा। ये आपको ध्यान में रखना है। यह पहली ऐसी महिला थी जिसने आईएनसी की अध्यक्षता की थी, ये आपको ध्यान में रखना है। 1917 के बाद आपको इंपॉर्टेंट पता होना चाहिए 1924 का बेलगाम अधिवेशन जो कि कर्नाटक में हुआ था और इसकी अध्यक्षता की गई थी महात्मा गांधी के द्वारा, ये भी आपको ध्यान में रखना है। 1924 के बाद आपको 1925 का रखना है याद। 1925 का जो कानपुर अधिवेशन हुआ था जिसकी अध्यक्षता सरोजनी नायडू ने की थी, सरोजनी नायडू ने। अब यहाँ पर आपको कंफ्यूज नहीं होना है, जब भी आपसे पूछा जाएगा कि आईएनसी की आईएनसी की अध्यक्षता करने वाली पहली महिला कौन थी, तो वो हो जाएगी एनी बेसेंट। और जब भी आपसे पूछा जाएगा कि आईएनसी की आईएनसी की अध्यक्षता करने वाली पहली भारतीय महिला कौन थी, तो वो थी सरोजिनी नायडू। ये आपको यहाँ पर डिफरेंस यहाँ पर समझना है और यहाँ पर आपको कंफ्यूज नहीं होना है। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैंने आपको यहाँ पर बता दिए। अच्छा, एक और इंपॉर्टेंट है 1938 का हरिपुरा सेशन और 1939 का त्रिपुरी सेशन, इन दोनों की अध्यक्षता किसने की थी वो भी आप नीचे कमेंट्स में बताओ। अच्छा, मैं ही बता देता हूँ, इन दोनों की अध्यक्षता की गई थी सुभाष चंद्र बोस की जी के द्वारा, ये आपको ध्यान में रखने हैं। बाकी देखो, अभी तक अगर आपने हमको टेलीग्राम और Instagram पे फॉलो नहीं किया है तो वहाँ पर जाकर फॉलो कर लें, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बाकी देखो, लिंक कई बार चलता नहीं है तो आपको सिंपली टेलीग्राम पे जाना है और at the rate let's prepare to search करना है, आपको हमारा चैनल मिल जाएगा। उसी प्रकार आपको Instagram पे जाकर के Letsprepare2together सर्च करना है। अगर कोई क्वेरी होगी तो आप मुझे इंस्टा पे मैसेज कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम हिंदी और इंग्लिश के क्वेश्चंस भी देख लेते हैं जो कि आने वाले एग्जाम्स में आपके लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल साबित होने वाले हैं। सो क्वेश्चन नंबर हमारा 163 है। तो एंटोनियम आपको पूछा गया है कॉम्पैक्ट का। एंटोनियम होता है विपरीतार्थक शब्द। तो कॉम्पैक्ट का विपरीतार्थक शब्द आपको यहाँ पर बताना है। तो कॉम्पैक्ट का विपरीतार्थक शब्द बताने के लिए, अपोजिट मीनिंग बताने के लिए आपको यहाँ पहले तो इसका हिंदी मीनिंग पता होना चाहिए। तो कॉम्पैक्ट का हिंदी मीनिंग होता है, या फिर आप कह, यहाँ पर कह सकते हो इसका हिंदी मीनिंग हो जाएगा डेंस, यानी कि घन आप कह सकते हो, टाइट आप कह सकते हो, दबाना आप कह सकते हो। तो इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, एनलार्ज। एनलार्ज क्या होता है? फैलाना। फैलाना आप कह सकते हो, खुला कह सकते हो, बहुत ज़्यादा कह सकते हो। तो ऑप्शन यहाँ पर बी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 164।
वन वर्ड सब्सटीट्यूट आपको यहाँ पर बताना है, a person not sure for the existence of God, ऐसा पर्सन जो कि गॉड की एग्जिस्टेंस पे भरोसा नहीं करता कि गॉड जो है तो नहीं होते, तो उसको क्या कहा जाता है? उसको कहा जाता है एग्नोस्टिक। ऑप्शन यहाँ पर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर 165 है, the meeting was presided dash by the prime minister. तो यहाँ पर हो जाएगा the meeting was presided over by the prime minister. Option यहाँ पर डी करेक्ट हो जाएगा। Question number 166, correctly spelled word आपको यहाँ पर बताना है। करेक्टली स्पेल्ड वर्ड यहाँ पर कौन सा हो जाएगा? तो वो हो जाएगा currency, C U double R E N C Y. Option यहाँ पर बी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 167 की अगर बात की जाए, निर्झर में समास कौन सा होगा? तो निर्झर में समास कौन सा होगा? 167 का देखो राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन ए, अव्ययी भाव समास यहाँ पर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 168, नायिका का संधि विच्छेद आपको यहाँ पर बताना है। सो 168 का राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन यहाँ पर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अच्छा, इन क्वेश्चंस को आप यहाँ पर देखो, वहाँ पर थोड़ा मिसस्पेल्ड हो गया था। So question number sixty one sixty seven की अगर बात की जाए, निर्झर में समास कौन सा होगा? तो हमने यहाँ पर देख लिया 167 का राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए अव्ययी भाव समास। क्वेश्चन नंबर 168 की अगर बात की जाए, नायिका का संधि विच्छेद क्या होगा? तो 168 का राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन यहाँ पर डी करेक्ट हो जाएगा, न प्लस ई का ऑप्शन यहाँ पर डी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन हमारा 169 है, चलना का विशेषण क्या होगा? तो चलना का विशेषण हो जाएगा ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा, चालू। ऑप्शन यहाँ पर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 170 की अगर बात की जाए, सर्प का पर्यायवाची यहाँ पर क्या होगा? तो देखो ऑफिशियल आंसर की के अकॉर्डिंग जो है तो इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन ऑप्शन ए भी है, ऑप्शन बी भी है और ऑप्शन डी भी है। यानी कि सर्प का पर्यायवाची जो है तो भुजंग भी होगा, फणी भी होगा और उरग भी होगा। तो इन ये तीनों जो है तो राइट करेक्ट है बिल्कुल ऑप्शन है, ये आपको ध्यान में रखना है। अच्छा, एक क्वेश्चन यहाँ पर आ रहा है हिस्ट्री का, उसको भी हम यहाँ पर देख लेते हैं। सो क्वेश्चन हमारा 171 है, the ruins of Harappa and Mohenjodaro were found on the which of the following river bank. तो हड़प्पा और मोहनजोदड़ो के अवशेष निम्न में से किस नदी के तट पर जो है तो मिले हैं? तो मैंने अभी यहाँ पर पिछले ही क्वेश्चन में आपको बताया कि जो हड़प्पा है, हड़प्पा किस नदी के किनारे बसता है? तो यह रावी नदी के किनारे बसता है, इसलिए ऑप्शन ए करेक्ट है। और मोहनजोदारो किस नदी के किनारे बसता है? तो यह सिंधु नदी के किनारे पड़ता है, यानी कि ऑप्शन ए और ऑप्शन बी दोनों ही करेक्ट हैं, यानी कि ऑप्शन डी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, ए और बी दोनों, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन यहाँ पर डी करेक्ट हो जाएगा। अब हड़प्पा सभ्यता के बारे में हमने पहले ही बहुत से क्वेश्चन डिस्कस कर लिए हैं। अच्छा, यहाँ से मैं आपसे कुछ एक क्वेश्चन पूछा हूँ, तो क्वेश्चन सबसे पहले आपके लिए है कि सिंधु सभ्यता में जो लोग थे वह चांदी, चांदी यानी कि जो सिल्वर था, तो चांदी का जो आयात है यानी कि इंपोर्ट किया करते थे तो कहाँ से किया करते थे, वो ये आप नीचे कमेंट्स में बताओ। बाकी मैं आपको हर बार बोलता हूँ कि अगर आपको नहीं भी आता है तब भी आपने गूगल करना है, गूगल पे जाना है। इस तरह के क्वेश्चन आपके आने वाले एग्जाम में बन सकते हैं, तो ये आपको ध्यान, ध्यान में रखना है। एक तो मैंने आपसे यहाँ पर पूछा कि सिंधु सभ्यता में जो लोग होते थे वह चांदी का आयात यानी कि इंपोर्ट कहाँ से करते थे, वो आप नीचे कमेंट्स में बताओ। और एक और क्वेश्चन है कि जो पुरोहित की मूर्ति मिली थी और कांसे, कांसे की नर्तकी की मूर्ति यानी कि डांसिंग गर्ल मिली थी, वह किस स्थल से मिली थी, वो भी आप नीचे कमेंट्स में बता दो। तो देखो गाइस, ये थे हमारे कुछ क्वेश्चंस। आई होप वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो जरूर से इसे लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में हमें टेलीग्राम और Instagram पे फॉलो करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में। Till then take care.